ताजा तरिन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें मैं उसलाम अदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटाइज क्या हॉकर्स को इसी लिए हटाया गया था कि यहां गाडियां पार्क की जाए सवाल ये भी उठता है कि इससे पहले रोट पर पार्किंग हो रही गाडियां पहले कहां पार्क होती थी हौकर्स को हटाया गया रास्ता विस्तारी करन के लिए और आज अब उसी रास्ते पर अवयत पार्क की जा रही है गाडियां लोग इस अवयत पार्किंग को लेकर सवाल उठा रहे हैं जब हमने इस बारे में जानना चाहा कि आखिर आवायद पार्किंग क्यों नहीं हटाई जा रही है आखिर इस पर कब कारवाई होगी इस पर हमने मुम्बरा पुलिस स्टेशन के वरिष्ट पुलिस निरिष्चक मधुगर कड और ट्राफिक बिभाग के वरिष्ट पुलिस न अधर लोगों को तकलीफ नहीं हो रही है क्या कहेंगे इसमें ऐसा है कि हमने सिर्थ कौसा कर्पोरेशन के उपर नहीं लगाया गया है लेकिन अंदर के हर रोल पर मार्केट लगी हुई है लोग वहां विल्कुल व्योवार कर रहे हैं वहां अंदर हमने कोई विश्टबस नहीं किया है मार्केट अंदर चालो है और यहां के जो लोग है लोगों की हमको बहुत अच्छी रियक्शन और रिस्पॉंस भी मिल रहा है जब ट्रापिक खुली है तो लोग भी जल्दी घर पहुंच रहे और जो रोजा उनने पकड़ा है वो रोजा घर पी छोड़ रहे उनको भी बहुत तसल्य हो रहे और उसके बारे में बहुत पॉजिटिव रिस्पॉंस हम लोगों को लोगों से मिल रहा है जो रोड के साइड में गाड़िया पार्क की जा रही है तो इसको लेकर आपने का ट्राफिक विभार में शिकायत किये बराबर है कि पहले तो आपने कल भी विभार के सिनेर पिया जो है नामबाजते साथ उनको बता याता हम साथ में काम कर रहे तो उनको पता कि लगाए उन्होंने गाड़ियों के ओपर एक्शन लिया हुआ है और आज भी मैंने फोन करके उनको बोल रहा है कि आप ग्रेंसे जो गालिया रोड पे ल जो ब्रेक कर रहा है उनके उपर बिलको लेक्शन होगी वो मुम्रा वास्यों के लिए अच्छा है ट्राफिक क्लियर रहे तो लोग जल्दी घर पहुंचते रस्ते जो है जो बनाया है वो ट्राफिक के लिए बनाया है जो पार्किंग साइड में हो रही है यह इतने ही सिका तो वाहां पर घाड़ीया तो उसको क्या हटाया जाएगा या ते बहुत जगह भी काम फेंडिंग यह काम चल रहा है बहुत जगह काम면 अधिन आपना रहे हैं सब्सक्राइब दो तीन महिना जाये हैं उसके बाद हमारा प्लान क्रेदी है वह हम फॉलो करें जो गाड़िया खड़ी है वह तक खड़ी रहेंगी जब तक काम पुरा नहीं होता ता यह लो लाइन के अंदर जो खड़ी है वह रहेगी लेकिन यह नहीं हुआ है करीब दो महीने में रोट की साइड पे खड़ी गाडियों को हटाया जाएगा इस मसले पर पुलिस टीमसी से संपर कर बात चीत चल रही है फिलाल हमें जो जानकारी दी गई है कि दो महीने में ये अवैज पार्किंग गाडियां रोट के साइड से हटा ली कि तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाट टाइम्स